हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं GLENMARK LIFE SCIENCES कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। GLENMARK LIFE SCIENCES कंपनी की बात करें तो कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम यहाँ पर five thousand four hundred seventy three point thirty nine million rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छी बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर अलग अलग एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर four thousand sixty one point ninety eight million rupees का देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी का one thousand forty nine point thirty ninety three million rupees का कंपनी का टोटल यहाँ पर नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के प्रॉफिट में गिरावट आई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के प्रॉफिट्स यहाँ पर इंप्रूव होते हुए नजर आ जाते हैं। कंपनी के यहाँ पर अर्निंग पर शेयर की बात करें ईपीएस की, तो वो यहाँ पर ट्रेड हो रहा है eight point, eight point five seven rupees पर, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के प्रॉफिट्स में गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी के प्रॉफिट्स थोड़े से कम होते हुए नजर आ जाता है, ठीक है। बाकी यार GLENMARK LIFE SCIENCES कंपनी का जो रिजल्ट है वो यहाँ पर से एक डिसेंट रिजल्ट है। आप लोग ऐसा बोल सकते हो कि यार कंपनी ने एक्सपेक्टेशन के मुताबिक परफॉर्मेंस नहीं किया है। बाकी यार जिस प्रकार से कंपनी का परफॉर्मेंस है ना, उसी हिसाब से कंपनी का शेयर भी ट्रे-, मतलब ट्रेड हो रहा है। कंपनी के शेयर में लगातार एक समय पर ये कंपनी का शेयर ट्रेड हुआ करता था यहाँ पर आठ सौ रुपये के लेवल्स के आसपास, और वही शेयर यहाँ पर अभी यहाँ पर कितने शेयर कितने रुपये पर ट्रेड हो रहा है, तीन सौ अस्सी अट्ठासी रुपये के आसपास, ठीक है। तो आप लोग देख ही सकते हो कि यार कंपनी ने फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा की ऑलरेडी गिरावट दिखा दी है। पॉसिबिलिटीज़ ये भी है कि यार कंपनी का शेयर यहाँ पर आ, ती, आ, तीन सौ सत्तर मतलब तीन सौ, आ, three three hundred seventy six rupees का लेवल है, इसको यहाँ पर ब्रेक डाउन करता है तो फर्दर ये कंपनी के शेयर में और भी बड़ी गिरावट आ सकती है, ठीक है। तो एक चीज़ ज़रूर याद रखना, कंपनी बढ़िया है पर लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने में अभी बहुत ज़्यादा रिस्क है, तो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। ये था यहाँ पर मेरा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। बाकी यार इस कंपनी के अंदर बाय ऑन डिप अभी मत करके चलना। दूसरी बड़ी चीज़ है कि आप लोग इन्वेस्टेड हो तो इस कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो, बाकी यार लॉन्ग टर्म के लिए अभी खरीदारी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। और लॉस में हो तो भाई घबराने की ज़रूरत नहीं है, होल्ड करके रखो। पॉसिबिलिटीज़ ये कंपनी को लेकर यही मेरे को लग रही है, थोड़ा टाइम लेगी ये कंपनी, पर ये कंपनी अच्छा प्रॉफिट कमा कर दे सकती है आने वाले short, medium term and long term के अंदर, ठीक है। तो बस गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.